आज यानी 19 सितंबर 2023 मंगलवार के दिन देशभर में गणेश चतुर्थी पर्व हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार गणेश चतुर्थी पर्व के दिन भगवान गणेश की उपासना करने से साधक को सुख एवं समृद्धि का आशीर्वाद प्राप्त होता है। बता दें कि गणेश चतुर्थी पर्व भगवान गणेश जी के जन्मोत्सव के रूप में हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। इस विशेष दिन पर उपवास का भी विशेष महत्व है, लेकिन इस दौरान साधकों को कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना चाहिए। गणेश चतुर्थी व्रत नियम। गणेश चतुर्थी के दिन सात्विक आहार ही ग्रहण करें। जो लोग उपवास रख रहे हैं उन्हें फलाहार का ही सेवन करना चाहिए। साथ ही इस अवधि में प्याज, लहसुन, मांस, मदिरा इत्यादि का सेवन न करें। जिन लोगों के घर पर गणपति जी विराजमान हैं, उन्हें दस दिनों तक शुद्धता का विशेष ध्यान रखना चाहिए। साथ ही इस बात का ध्यान रखें कि इन दस दिनों की अवधि में साधक के मन में नकारात्मक विचार भूलकर भी न आए। इस विशेष दिन पर चंद्र दर्शन वर्जित है। माना जाता है कि ऐसा करने से भगवान गणेश क्रोधित हो जाते हैं। साथ ही पूजा में सफेद वस्त्र अथवा लड्डू का प्रयोग भूलकर भी ना करें। गणेश चतुर्थी के दिन पूजा के उपरांत किसी जरूरतमंद व्यक्ति को अन्न, धन या वस्त्र का दान जरूर करें। साथ ही गणेश जी के वाहन मूषक को अन्न दान अवश्य करें। ऐसा करने से भगवान गणेश की कृपा बनी रहती है। गणेश चतुर्थी व्रत के दौरान भगवान गणेश को समर्पित गणपति संकट नाशक स्तोत्र का पाठ करें और पूजा के अंत में आरती अवश्य करें। ऐसा करने से साधक पर गजानन महाराज की कृपा बनी रहती है।